Hi friends, तो देखकर कैसा लगा आपको ये गाजर का हलवा? I am sure आपके मुंह में पानी आ गया होगा, क्योंकि ये है बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आसानी से बनने वाला halwai स्टाइल गाजर का हलवा। तो फटाफट से शुरू करते हैं इसको बनाना। इसके लिए मैंने दो किलो गाजर लिए। मैंने अच्छे से गाजर को पील कर लिया और अच्छे से धो लिया है इसको पानी से। और अब बस इसको छोटे छोटे पीसेस में इस तरीके से मैं कट कर रही हूँ। आप कोई भी तरीके के शेप में इसको कट कर सकते हैं, बस ये याद रखें कि पीसेस जो कट करें वो आप थोड़े छोटे साइज़ के कट करें, क्योंकि इसको हम ग्रेट नहीं करने वाले हैं, ना हम इसको करने वाले हैं प्रेशर कुक। प्रेशर कुक करने की रेसिपी मैं आपके साथ पिछले साल ही शेयर कर चुकी हूँ। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या वीडियो के एंड में ज़रूर से चेक कर लें कि pressure cooker में मैंने कैसे बनाकर दिखाया था गाजर का हलवा। लेकिन ये मैं और भी अलग तरीके से मैंने आ, सोचा कि किस तरीके से आपके लिए और ईजी कर सकूँ इस हलवे को बनाना। तो मैंने ये डिसाइड करा कि पहले इसको कट कर लेते हैं हम और उसके बाद हम इसको चलाएंगे एक मिक्सर में, जिससे कि बहुत ही अच्छी तरीके से श्रेड हो जाती है हमारी गाजर, यानी कि बिल्कुल बारीक बारीक छोटी छोटी हो जाएगी हमारी गाजर। लेकिन ध्यान क्या रखना है कि हमें जो टुकड़े काटने हैं वो काटने हैं बहुत ही छोटे। तो ये देखिए कितनी जल्दी से ये गाजर बिल्कुल हमने काट कर तैयार कर ली है। शायद तीन से चार मिनट ही लगेंगे इस तरीके से गाजर काटने में। और उसके बाद आप थोड़े थोड़े पीसेस इस तरीके से मिक्सर जार में ऐड करें और उसको एक से दो बार चलाएं और आप देखेंगे कि इस तरीके से आपकी गाजर एकदम बढ़िया हो गई है। देखिए बिना ग्रेटर का इस्तेमाल करें, बस जल्दी से गाजर हमारी तैयार हो गई है। अगर हम इसको pressure cooker में उबाल भी लेते हैं तो बाद में जो हमें घोटने में टाइम लगता है उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। इस तरीके से हमारी गाजर जो है बिल्कुल बढ़िया तरीके से श्रेड हो गई है, तो हमें कुछ घोटना नहीं पड़ेगा, बस दूध में इसको पकाएंगे और हमारा हलवा ऑलमोस्ट बनकर हो जाएगा बिल्कुल तैयार। तो ये देखिए कितनी बढ़िया तरीके से गाजर तैयार हो चुकी है। तो गाजर हमारी मिनटों में ही तैयार हो गई है। पाँच से छः मिनट में हमने पूरी गाजर काट के तैयार कर ली है, दो किलो। अब हमने लिया है एक नॉन स्टिक कढ़ाई, उसके अंदर हमने डाल दी है जो श्रेड की हुई हमारी गाजर है वो। और इसके साथ साथ मैं इसमें डालूंगी दो कप दूध। अगर कोई छोटे छोटे टुकड़े आपके रह भी जाते हैं तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब हम दूध में गाजर को पकाएंगे तो हमारी गाजर हो जाएगी सॉफ्ट। और उसके बाद हम इसको एक मैशर की मदद से हल्का सा एक मैशर इसके ऊपर चलाएंगे, जिससे कि हमारी गाजर बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। तो ये दूध मैंने इसमें ऐड कर दिया है, इसको हल्का सा चला देते हैं। हाई फ्लेम रखेंगे और ढक्कन ढक देंगे। बिल्कुल दूध का जब तक बिल्कुल मॉइस्चर ख़त्म नहीं हो जाता इसमें तब तक हम इसको पकाएंगे। लेकिन बीच में हमें इसको एक बार ढक्कन हटाकर ज़रूर से चलाना है। एक या दो बार आप इसको ढक्कन हटा के चला सकते हैं, क्योंकि हम फ्लेम रख रहे हैं हाई, तो इसलिए आपको इसको बीच में ज़रूर से चलाना है। तो ये ढक्कन ढक दिया मैंने और करीब एक दो मिनट बाद देख सकते हैं आप उबाल आने लग गया है दूध में, गाजर हल्की हल्की सॉफ्ट भी होने लग गई है। तो फिर से इसको एक बार चला देती हूँ। अभी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में हमें इसमें मॉइस्चर दिखाई दे रहा है, तो अभी बिल्कुल भी रेडी नहीं है ये। तो इसको फिर से ढक्कन ढक देंगे हम।
और क्योंकि हम हाई फ्लेम कुकिंग कर रहे हैं तो बहुत जल्दी से ये पक जाती है गाजर दूध में। चलाकर इस तरीके से मैंने फिर से ढक्कन ढक दिया इस तरीके से और फिर इसको छोड़ दे। और ये आप देख सकते हैं फिर से उबाल आने लग गया था दूध में और काफ़ी अच्छी तरीके से गाजर का जो कलर है वो चेंज होने लग गया है, गाजर पकने लग गई है बिल्कुल। तो साइड्स भी स्क्रेप ऑफ करती जा रही हूँ मैं इसको और चलाती भी जा रही हूँ। तो गाजर के हलवे में सबसे खास बात होती है जो उसका टेक्सचर होता है। अगर हम गाजर को उबाल लेंगे तो गाजर का जो टेक्सचर है वो चला जाता है, तो इसलिए गाजर श्रेडेड फॉर्म में बहुत ज़रूरी होती है। गाजर का श्रेड करना, ग्रेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है गाजर के हलवे में। अगर आपको गाजर का हलवा कहीं भी आपने खाया होगा halwai स्टाइल या कहीं भी बाहर रेस्टोरेंट में या कहीं भी, तो आपने देखा होगा एक दानेदार सा टेक्सचर होता है गाजर के हलवे का, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हलवे का। तो मैं एक ये मैशर का इस्तेमाल कर रही हूँ और इससे क्या कर रही हूँ, जो भी बड़े बड़े अगर कोई दाने गाजर के रह गए हैं जो हमारे मिक्सर में ठीक से नहीं ग्रेट हो पाए हैं, तो मैं उसको इससे इस तरीके से सॉफ्ट कर रही हूँ। और बस हल्का सा इसको स्मूथ करने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये वन थर्ड कप देसी घी। वन थर्ड कप इस्तेमाल करा है, हालांकि मैंने यूज़ आधा कप का करा है लेकिन उसमें से थोड़ा सा मैंने बचा लिया है। टोटल मैंने एक तिहाई कप देसी घी का इस्तेमाल करा है इसमें। और बस अब हम घी में अच्छे से इसको भूनेंगे। तो ये आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं इसको भूनती जा रही हूँ घी बिल्कुल अच्छे से अब्जॉर्ब हो गया है गाजर के हलवे में। जो halwai गाजर का हलवा बनाते हैं उसमें काफ़ी क्वांटिटी में घी डाला जाता है। इनफैक्ट आपने देखा होगा कि जो गाजर का हलवा लगा रहता है सजा हुआ, उसके अंदर काफ़ी अमाउंट ऑफ घी तैरता हुआ भी नज़र आता है। लेकिन मैंने इनफ क्वांटिटी में घी इसमें ऐड करा है कि आपको खाने में तो ज़रूर घी लगेगा लेकिन दिखाई नहीं देगा आपको कहीं पे भी घी। बिल्कुल ऐसा ही रहना चाहिए आपका गाजर का हलवा। तो अच्छे से घी में इसको हमने भून लिया है कुछ मिनट के लिए, जब तक कि बिल्कुल अच्छे से घी हमारा सोक नहीं हो गया है गाजर में। और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन चौथाई कप चीनी। तो आप चीनी की क्वांटिटी डेफिनेटली कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, लेकिन क्योंकि मैं इसमें मावे का भी इस्तेमाल करने वाली हूँ, यानी कि एंड में हम इसमें इस्तेमाल करेंगे mawa का, तो मैंने थ्री फोर्थ कप शुगर का यहाँ पे इस्तेमाल करा है। आप डेफिनेटली उसको कम भी कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, या अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठा पसंद है तो थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं। तो ये मिक्स कर दिया अच्छी तरीके से। और ये मैंने पहले आधा कप ऐड करी थी और फिर वन फोर्थ कप और ऐड कर दिए। ये पूरी तीन चौथाई कप मैंने चीनी इसमें ऐड कर दिए और इसको कर देते हैं अच्छे से मिक्स। और चीनी ऐड करने से थोड़ा सा मॉइस्चर इसमें और आ जाता है, तो हमें थोड़ा सा और इसको पकाना पड़ेगा, भूनना पड़ेगा। और साथ साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच इलायची पाउडर, हरी इलायची का पाउडर।
और चलाती जा रही हूँ, देख सकते हैं आप, ताकि मॉइस्चर भी इसका जाता जाए और साथ साथ भुनता भी जाए। और इसमें जो बढ़िया चीज़ें हैं जैसे कि इलायची पाउडर है, नट्स हैं, वो सब भी हम ऐड करते जाएंगे। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नट्स। अपनी पसंद के आप कोई भी नट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे काजू, पिस्ता, बादाम और किशमिश का इस्तेमाल करा है और थोड़े से नट्स मैंने बचा कर रख लिए हैं, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी क्यों, लेकिन आप जितने भी नट्स इस्तेमाल करें उसमें से थोड़े से ज़रूर से बचा के रख लें। इसी तरीके से khoa है, khoa मैंने एक तिहाई कप अभी डाल दिया है और थोड़ा सा एक तिहाई कप के करीब मैंने बचा कर रख लिया है। उसका भी रीज़न है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये मिक्स कर दिया है khoa डाल के इसमें, और khoa भी अब बिल्कुल अच्छे से घुल जाएगा हलवे में। तो मैंने जो आपको बोला था तीन चौथाई कप चीनी, वो इसीलिए बोला था, नहीं तो हम आधे कप से भी इसको बना सकते थे चीनी से। लेकिन तीन चौथाई कप चीनी ऐड करने का रीज़न यही है कि हमारा khoa हम इसमें ऐड कर रहे हैं, जिससे कि जो है जो चीनी है वो बैलेंस हो जाएगी, क्योंकि khoa हमारा बिल्कुल फीकी साइड पे है, फीका है। तो ये मिक्स कर दिया और पकाते जा रहे हैं और अच्छे से पक गया है गाजर का हलवा, बिल्कुल रेडी है। हमने नट्स वट्स सब इसमें ऐड कर दिए, तो बिल्कुल ये रेडी है सर्व करने के लिए। और जो इसकी जान है गाजर के हलवे की, वो मैं आपको दिखाऊंगी। लेकिन सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको निकाल कर एक बाउल में सेट कर लेते हैं। तो जो बाउल आप लें थोड़ा सा डीप लें, जिससे कि गाजर का हलवा बिल्कुल अच्छी तरीके से स्प्रेड हो जाए। कोई स्क्वायर शेप का बाउल डीप लाइंड आप ले सकते हैं, कोई रेक्टेंगुलर शेप ले सकते हैं। मैं यहाँ पे राउंड शेप का ये लिया है मैंने बाउल, और इसमें अच्छी तरीके से इस तरीके से दबाकर मैंने हलवे को इक्वली स्प्रेड कर दिया है और बिल्कुल इवन कर देंगे हम सरफेस ऊपर से। तो ये देख सकते हैं आप, मैं साइड्स भी बिल्कुल इवनली स्प्रेड कर रही हूँ और साइड्स बिल्कुल इवन कर देंगे, टॉप सरफेस भी इवन कर देंगे। और अब चलते हैं, मैंने सिर्फ एक चम्मच देसी घी को करा है गरम। आप देख सकते हैं सिर्फ यही वाला स्पून लिया है मैंने घी का। और जो मुट्ठी पर मैंने नट्स बचा कर रखे थे वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिए और उसको बस हम थोड़ा सा घी रोस्ट करेंगे। कुछ सेकंड्स के लिए हम इसको घी रोस्ट करेंगे, क्योंकि हमें इसका कलर चेंज नहीं होने देना है। बस इसमें बहुत ही बढ़िया सी देसी घी की खुशबू आ जाए और थोड़े से क्रंची हो जाते हैं नट्स जब हम उनको घी में रोस्ट कर लेते हैं। तो तो ये निकाल लेते हैं। बस कुछ सेकंड्स के लिए मैंने इसको कराया, आप देख सकते हैं रोस्ट, और कलर भी बिल्कुल चेंज नहीं हुआ है, हल्के से क्रंची हो गए हैं। और इसको निकाल लेते हैं। ये जो सेम घी है बिल्कुल लो फ्लेम करके अब मैं इसमें ऐड करूंगी जो एक तिहाई कप मावा मैंने बचा के रखा था वो, ये इस तरीके से बिल्कुल लो फ्लेम करें, वरना आपका मावा बहुत ही जल्दी ब्राउन हो जाएगा। ये चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें। और अगर आपका आपको लगता है घी ज़्यादा तेज़ गर्म हो गया तो आप गैस का फ्लेम ऑफ करके पहले उसे भून लें और उसके बाद आप बिल्कुल लो फ्लेम पे कुछ सेकंड से एक मिनट तक के लिए आप इसको भून सकते हैं। बिल्कुल कलर ना चेंज हो आपके मावा का, वाइट ही रहे। बस हमें क्या करना है, इसको लिक्विफाई करना है, हाँ, क्योंकि हम चाहते हैं कि ये अच्छे से स्प्रेड हो जाए हमारे गाजर के हलवे पे। तो ये आप देख सकते हैं, आप हल्का सा इसको गर्म करेंगे तो ये बिल्कुल अच्छी तरीके से इसका टेक्सचर जो है बिल्कुल स्प्रेड करने लायक हो चुका है। तो अब इसको सीधा मैं डाल रही हूँ हलवे पे इस तरीके से।
और एक चम्मच की मदद से अब इसको अच्छे से कर लूँगी मैं स्प्रेड, बिल्कुल इवनली। सारा जो हलवा है हमारा उसको हम कवर कर देंगे मावा से। तो आपने अक्सर देखा होगा जब भी आप कभी शादियों में हलवा खाते हैं या कहीं बाहर खाते हैं तो आपने देखा होगा बिल्कुल एक लेयर मावा के ऊपर रहती है और नीचे होता है गाजर का हलवा, और वो थोड़ा थोड़ा पोर्शन निकालते जाते हैं और आपको भून के घी में वो हलवा सर्व करते जाते हैं। थोड़े से नट्स ऊपर जो होते हैं उनके साथ ही आ, उसको भूनते हैं थोड़ा सा पोर्शन लेके, और फिर आपको वो दिया जाता है खाने के लिए। तो सेम उसी स्टाइल से हम halwai स्टाइल से ही हम ये गाजर का हलवा बना रहे हैं। स्पेशली आपके घर में गेस्ट आएँ या कोई गेट टुगेदर हो तो इस तरीके से आप हलवा सर्व करेंगे तो बहुत ही शान बढ़ा देगा ये आपकी टेबल की। तो ये देखिए पूरा हमने कवर कर दिया है, बिल्कुल हल्का हल्का ही रेड हमारा हलवा दिखाई दे रहा है, ऑलमोस्ट कवर बिल्कुल हो चुका है, ये देख सकते हैं आप अच्छी तरीके से। और इसके ऊपर जब हमने नट्स घी में रोस्ट करे थे हम वो डालेंगे। ऊपर से मैं इस तरीके से सिल्वर एडिबल फॉइल से इसको डेकोरेट कर रही हूँ, थोड़ा सा अच्छा लगता है हलवा देखने में। halwai स्टाइल बना रहे हैं तो बिल्कुल ऐसा लगना चाहिए कि जैसे halwai आपको सर्व करके दे रहा हो। तो ऊपर से ये लगा सकते हैं आप वरक, अगर आप चाहें, नहीं है तो बिल्कुल आप स्किप कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। तो बिना वरक के भी बहुत ही सुंदर लगेगा आपका हलवा।
I want to touch you. I can't hold on.
तो बहुत ही बढ़िया दिखने वाला ये गाजर का हलवा बिल्कुल बनकर तैयार है, halwai स्टाइल एकदम घर में बनकर तैयार है। बहुत ही आसानी से कुछ गिनी चुनी चीज़ों से बन जाता है ये हलवा। और साथ साथ आप देख सकते हैं ये जो गाजर हमारी भुनकर आती है लाल कलर की, उसके साथ साथ ये खोए का वाइट कॉम्बिनेशन अपने आप में ही दिखने में और खाने में है लाजवाब। तो बनाइए ये डिलीशियस halwai स्टाइल गाजर का हलवा। अगर आपको पसंद आई है ये रेसिपी, ये टेक्निक ऑफ मेकिंग गाजर का हलवा, तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक ज़रूर से देके जाइएगा। साथ साथ अगर आपको मेरे चैनल की वीडियोस पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Have a lovely day, God bless, bye bye and take care.